So hello welcome students, wireless classes के एक अनदर क्लास में आप सभी का वेलकम है। बेसिकली हमारा Class 9th का ये chapter 1 चल रहा था, जो कि हमारा है कम्प्यूटर का परिचय एवं विकास। इनमें हमने देखा है कंप्यूटर के बहुत सारे टॉपिक्स लाइक इंट्रोडक्शन पार्ट, और उसके भी साथ साथ हमने देखे हैं बहुत सारे और भी टॉपिक्स, इसके विशेष क्वालिटीज़ क्या है, लिमिटेशन क्या है, एंड बहुत सारे डिफरेंसेस हमने देखे कंप्यूटर एंड मानव के माइंड में क्या डिफरेंस होता है, टाइपराइटर में क्या डिफरेंस होता है, कैलकुलेटर में क्या डिफरेंस होता है, और कंप्यूटर एंड कैलकुलेटर में क्या डिफरेंस होता है। तो ये इन सभी टॉपिक के बाद आज हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो रहेगा लाइक व्हाट इज़ डेटा। ठीक है, अभी हमको देखना है तीन ऐसे टॉपिक जो एक दूसरे से रिलेटेड ही रहेंगे। फर्स्ट है हमारा डेटा, सेकेंड है हमारा इंफॉर्मेशन जिसको हिंदी में बोलते हैं सूचना, थर्ड है हमारा आप सभी का लाइक डेटा प्रोसेसिंग। ठीक है, और जो हमारा डेटा प्रोसेसिंग है वो इन दोनों टॉपिक्स पे, डेटा एंड इंफॉर्मेशन, इन दोनों पे डिपेंडेंट है। ठीक है, तो अगर आप इन दोनों को समझ जाते हो तो डेटा प्रोसेसिंग भी समझ जाओगे, ये रिलेटेड है। सबसे पहले हम देखने वाले हैं like what is data, data क्या होता है एक्चुअल में। ठीक है, सो इन अगर हम आपको एक नॉर्मल वे में मैं आपको बताना चाहूँ, इन आपके जनरल वे में, सो डेटा क्या होता है। डेटा बेसिकली कुछ ऐसे डेटा मीन कुछ ऐसे इंफॉर्मेशन, कुछ ऐसे कलेक्शन होते हैं जो सीक्वेंस रूप में नहीं होते हैं, जो सिस्टमेटिक वे में नहीं होते हैं। ठीक है, थोड़ा सा डिफिनेशन की तरफ चलते हैं। तो डेटा जो होता है कच्ची अप्रसंस्कृत तथ्य, आंकड़े और विवरणों का संदर्भित करता है जो विभिन्न स्रोतों से एकत्र किए जाते हैं। यह जानकारी का बुनियादी स्तर होता है। ठीक है, फर्स्ट स्टेज होता है जिसे अभी तक विश्लेषित या फिर व्याख्या नहीं किया गया होता है। डेटा विभिन्न रूपों में हो सकता है जैसे संख्या, पाठ, चित्र और ध्वनि। ठीक है, सो बेसिकली डेटा को मैं अगर जनरल लैंग्वेज में समझाना चाहूँ आपको तो देखो, जैसे मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल लिखा है। ठीक है, मेरा यहाँ पे पेन टैब है। सो यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल लिखने की मैं कोशिश कर रहा हूँ जो कि हमारा है एग्जांपल। जैसे मैंने लिखा H A R S H and उसके बाद मैंने, ठीक है, सो मैंने अभी यहाँ पे लिखा हर्ष, उसके बाद मैंने कुछ और लिखा लाइक यहाँ पे मैं लिख देता हूँ और भी चीज़ें, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है, कुछ ईयर लिखा, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ और लिखा, सरनेम लिख दिया, फिर उसके बाद मैंने कुछ और लिखा, ठीक है, जैसे वाराणसी लिख दिया, ठीक है, उससे पहले मैंने कुछ और लिखा, जैसे यूपी लिख दिया, उससे पहले मैंने कुछ और लिखा, क्या लिख दिया, जैसे मैंने और कुछ लिख देता हूँ, एम आर मिस्टर। ठीक है, अब देखो इसको देख के आपको क्या समझ में आ रहा है, जैसे इसको देख करके आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी अगर आप इसको समझना चाहें। जैसे यहाँ पे हमारा कुछ यहाँ पे रिस्पेक्टेबल वर्ड है, फिर उसके बाद हमने यहाँ पे कुछ स्टेट का नाम लिखा है, फिर किसी पर्सन का फर्स्ट नेम हो सकता है, कुछ ऐसा यहाँ पे एक ईयर मेंशन किया गया है, कुछ यहाँ पे एक सरनेम मेंशन किया गया है, कुछ एक लोकेशन का नाम यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, प्लेस का नाम। तो ये क्या है, ये एक प्रकार का डेटा है, ठीक है, यह एक प्रकार का डेटा है, इसको हम लोग एक प्रकार का डेटा बोल सकते हैं, ठीक है। क्यों बोल सकते हैं? क्योंकि इसमें संख्या है, ठीक है, नेम है, सरनेम है, एक रिस्पेक्टेड वर्ड है, उसके बाद एक स्टेट का नाम है, फिर उसके बाद एक प्लेस का नाम है, एक यहाँ पे ईयर मेंशन किया गया है। सो ये सभी चीज़ें क्या हैं, ये सभी हमारे डेटा है। डेटा बेसिकली क्या होता है, ये एक रॉ मटेरियल होता है। Raw material mean raw information होता है, ठीक है, जो बहुत सारे इन्फॉर्मेशन का कलेक्शन होता है, बट वो एक्चुअल में सिस्टमेटिक वे में नहीं होता। ये हमारा फर्स्ट फेज होता है, ठीक है। जैसे एग्जांपल में देखो यहाँ पे नंबर दिया गया है हंड्रेड फोर्टी फाइव सेवेंटी एट, और उसके बाद एक और भी चीज़ें दी, दी गई हैं। देखो यहाँ पे एक जो हमारा सेकंड टॉपिक है इन्फॉर्मेशन, उसको मैं आपको बता देता हूँ, फिर उसके बाद डेटा प्रोसेसिंग बताऊँगा, उसके बाद तीनों जो टॉपिक है वो क्लियर हो जाएगा, कट एंड क्लियर, उससे रिलेटेड कोई भी आपका डाउट नहीं बचेगा, मैं गारंटेड कहता हूँ, ठीक है। सो इन्फॉर्मेशन क्या होता है बेसिकली, इन्फॉर्मेशन वो डेटा होता है जिसे प्रोसेस करके समझने योग्य और उपयोगी रूप में बदल दिया जाता है। जब डेटा का विश्लेषण और व्यवस्थित और प्रासंगिक संदर्भ प्रस्तुत किया जाता है तो वह सूचना में मीन इन्फॉर्मेशन में चेंज हो जाता है, ठीक है। अब जो हमारा डेटा होता है और इन्फॉर्मेशन होता है उनमें क्या डिफरेंस होता है, आप ये कहोगे कि सर दोनों में चीज़ें वही हैं, बहुत सारी चीज़ें कॉमन है। तो देखो डेटा जो हमारा होता है वो रॉ मटेरियल होता है, वो बहुत से चीज़ों का कलेक्शन होता है, बट जो इन्फॉर्मेशन होता है वह प्रोसेस किया गया, जिस जब हम सभी डेटा को प्रोसेस करते हैं, जो सभी हमके हमारे जो सभी रॉ मटेरियल होते हैं उनको हम लोग जो रॉ डेटा होता है उसको प्रोसेस करते हैं और उसको समझने योग्य बनाते हैं, ठीक है, समझने योग्य यूज़फुल बनाते हैं, उसको कन्वर्ट करते हैं, विश्लेषित करते हैं, व्यवस्थित करते हैं, सिस्टम वे में, सिस्टमेटिक वे में रखते हैं, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप करते हैं, तो हमारा वो इन्फॉर्मेशन में बदलता है। प्रीवियस वाला जो एग्जांपल था उसी को मैं सिस्टमेटिक वे में रख रहा हूँ, ठीक है। अब देखो प्रीवियस एग्जांपल जो था उसमें एक वर्ड था एम आर मीन मिस्टर, ठीक है, मैंने यूज़ किया था एक वर्ड मिस्टर हर्ष पाठक। फिर उसके बाद मैंने यूज़ किया था कुछ और लाइक ये, और उसके बाद मैंने कुछ यूज़ किया था वाराणसी, एक प्लेस का नाम। फिर उसके बाद मैंने यूज़ किया था यूपी, स्टेट का नाम, ठीक है। अब ये क्या है, यह एक प्रकार का इंफॉर्मेशन है, सूचना है या फिर एक डेटा है। सो ये है एक इंफॉर्मेशन, ठीक है। कैसे इंफॉर्मेशन है, क्योंकि देखो इसको पढ़ करके हमें कुछ चीज़ें समझ में आ रही हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है मिस्टर हर्ष पाठक 2003 वाराणसी यूपी। बहुत सारी चीज़ें इसमें समझ में आ रही है। क्या क्या समझ में आ रहा है, जैसे ये किसी पर्सन का नाम है पूरा, मिस्टर हर्ष पाठक। फिर उसके बाद हो सकता है ये उनका डेट ऑफ बर्थ हो, हो सकता है इनका कुछ ऐसा ईयर का नेम हो जिनमें कुछ स्पेशल चीज़ें हुई थी। फिर उसके बाद यहाँ पे वाराणसी यूपी, ठीक है, वाराणसी मत-, मतलब उनका हो सकता है एड्रेस हो, उनका प्लेस हो, बर्थ प्लेस हो, यूपी उनका स्टेट हो। तो ये जो पूरी इन्फॉर्मेशन ये हमारी क्या है, एक इन्फॉर्मेशन है, यह एक सूचना है जो ये समझने योग्य है, व्यवस्थित तरीके से है और यह एक प्रकार का उपयोगी है, यूज़फुल है। और देखो प्रीवियस जो था टॉपिक मीन डेटा का, डेटा में हमने क्या देखा था, डेटा में देखो कुछ भी था यहाँ पे, मिस्टर यूपी हर्ष, उसके बाद सन ईयर मीन सरनेम, उसके बाद प्लेस। तो ये सब चीज़ें क्या थी, सिस्टमेटिक वे में, में नहीं थी, बिल्कुल नहीं थी सिस्टमेटिक वे में। बट जो हमारा ये है इंफॉर्मेशन है वो क्या है, सिस्टमेटिक वे में है। तो इंफॉर्मेशन मीन सूचना एंड डेटा में जो मेन डिफरेंस होता है ये यही होता है, जो हमारा डेटा होता है वो सिस्टमेटिक वे में नहीं होता है, बट जो हमारा इन्फॉर्मेशन होता है वो सिस्टमेटिक वे में होता है। इन्फॉर्मेशन यूज़फुल होता है, उपयोगी होता है, समझने योग्य होता है, व्यवस्थित होता है, बट जो हमारे डेटा होते हैं वो ऐसा नहीं होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वो है हमारा डेटा प्रोसेसिंग, ठीक है। ये भी डाउट आपका क्लियर हो जाएगा, इससे भी रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रहेगा। डेटा एंड इन्फॉर्मेशन दोनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, नहीं क्लियर हुआ है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए ही बनाया गया। सो जो हमारा डेटा प्रोसेसिंग होता है वो क्या होता है, डेटा प्रोसेसिंग एक प्रकार का जो प्रोसेस होता है, या फिर हिंदी में बोले डेटा प्रसंस्करण वह प्रक्रिया होता है जिसके द्वारा कच्चे डेटा को, रॉ डेटा को मीनिंगफुल सूचना में बदल दिया जाता है। इसमें डेटा का जो संग्रहण होता है वो संगठन, विश्लेषण, व्याख्या, प्रस्तुति भी शामिल होती है। सो बेसिकली हमारा जो डेटा प्रोसेसिंग होता है वो क्या होता है, रॉ डेटा को कन्वर्ट किया जाता है, रॉ डेटा को कन्वर्ट किया जाता है इंफॉर्मेशन में, ठीक है। रॉ डेटा को इंफॉर्मेशन मतलब सूचना में कन्वर्ट किया जाता है और यही जो पूरा का पूरा प्रोसेस होता है इसी को ही हम लोग बोलते हैं डेटा प्रसंस्करण या फिर बोलते हैं डेटा प्रोसेसिंग। नाम से ही चीज़ें क्लियर हुए हैं, ठीक है। डेटा प्रोसेसिंग, डेटा को प्रोसेस करके समझने योग्य मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन में, सूचना में कन्वर्ट करना ही डेटा प्रोसेसिंग कहलाता है। और ये जो प्रोसेसिंग होता है उसके कुछ स्टेप होते हैं। पहला होता है संग्रहण, दूसरा होता है प्रोसेसिंग, तीसरा होता है एनालिसिस मतलब विश्लेषण, चौथा होता है प्रस्तुति। ठीक है, जो संग्रहण होता है उसमें क्या होता है, डेटा को विभिन्न स्रोतों से इकट्ठा किया जाता है, संग्रहित किया जाता है। संग्रहण में कलेक्शन, कलेक्शन का मतलब ये क्या होता है, कलेक्ट करना। तो जो हमारा संग्रहण होता है इस प्रोसेस में जो हमारा डेटा होता है उसको विभिन्न स्रोतों से, बहुत सी जगहों से इसको इकट्ठा किया जाता है। फिर आता है आपका नेक्स्ट स्टेप प्रोसेस का। सो प्रोसेस में किया जाता है, डेटा को विश्लेषित किया जाता है, विश्लेषित किया जाता है और उसे व्यवस्थित किया जाता है, सिस्टमेटिक वे में रखा जाता है। फिर उसके बाद आता है हमारा एनालिसिस, डेटा की जांच की जाती है और उसको व्याख्या किया जाता है, एक्सप्लेन किया जाता है। फिर उसके बाद आता है जानकारी को यूज़र के लिए प्रस्तुत करना, ठीक है, प्रेजेंट किया जाता है इन प्रेजेंटेशन पार्ट में, प्रेजेंटेशन के स्टेप में उसको प्रेजेंट किया जाता है यूज़र को, उपयोगकर्ता को, ठीक है। तो ये जो हमारा डेटा प्रोसेसिंग है उसके चार यहाँ पे प्रोसेस होते हैं और ये आपको जानने ज़रूरी हैं। फर्स्ट है संग्रहण, दूसरा है प्रोसेसिंग, तीसरा है एनालिसिस, फोर्थ है हमारा प्रेजेंटेशन। डेटा प्रोसेसिंग क्या होता है वो भी आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। डेटा क्या होता है वो भी क्लियर हो गया होगा और इन्फॉर्मेशन क्या होता है उससे रिलेटेड भी सभी डाउट क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। एक बार शॉर्ट में आपको फिर से जो है रिवाइज करा दे रहा हूँ। जो हमारा डेटा होता है क्या होता है, रॉ मटेरियल होता है, मीनिंगफुल नहीं होता है, सिस्टमेटिक वे में नहीं होता है, ठीक है। यह मीनिंगफुल और यूज़फुल बिल्कुल नहीं होता है। डेटा जो होता है विभिन्न स्रोतों से इकट्ठा किया गया होता है, बट जो हमारा इन्फॉर्मेशन होता है वह इन्फॉर्मेशन जो होता है वो, वो भी एक डेटा का टाइप ही होता है, बट वो किस प्रकार का डेटा होता है, वो प्रोसेस किया गया डेटा होता है, समझने योग्य होता है, उपयोगी होता है, विश्लेषित होता है, व्यवस्थित होता है, सिस्टमेटिक वे में होता है, मीनिंगफुल होता है, यूजेबल होता है, यूज़ के लिए होता है। और डेटा प्रोसेसिंग क्या होता है, रॉ डेटा को इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट करना ही डेटा प्रोसेसिंग होता है, ठीक है। कच्चे डेटा को अर्थपूर्ण सूचना में बदलना ही डेटा प्रोसेसिंग होता है। उसके चार यहाँ पे स्टेप है, ठीक है। आई होप आपको ये डाउट क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट रहेगा, टॉपिक रहेगा, वो रहेगा कंप्यूटर का development. Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।